हेलो welcome everyone, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का इस Current Affairs के शो में। Let's get started. सब देश दुनिया में क्या हुआ वो हम सब जानेंगे इस अपने सेशन में। वेरी वार्म वेलकम एवरीवन। आगे चैनल पर नए हैं अगर आप तो डू सब्सक्राइब द चैनल, और सारे नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। ठीक है जी, आइए। और अगर आप अपने किताब हाथों में किताब लेके पढ़ना चाहते हैं पूरे साल की न्यूज जनवरी से सितंबर तक, तो आप इसको भी ऑर्डर कर सकते हैं, लैब की ऐप पर अवेलेबल है। ऑल्सो अभी हमारे एक लर्नर ने कहा था कि सर आप, अ, ईयर एंड पे पूरे साल की निकालेंगे। देखिए ईयर एंड पे ना हम, हमने प्लान ऐसे करा हुआ है, हम छह छह महीने की, जैसे ये एक छह महीने की निकाल दी, फिर उसके बाद छह महीने की निकाल दी, तो कवरेज और अच्छा हो जाता है। जैसे ये तो छह महीने की है, ये आठ महीने की है, जनवरी से लेकर सितंबर तक है ये, तो ये इस तरीके से बनी है। फिर दिस-, जो जनवरी में आएगी वो आखिरी के छह महीने, माने जुलाई से दिसंबर तक, ऐसा प्लान है बुक्स को लेकर के। ठीक है, आइए चलिए तो शुरुआत करते हैं आज की कहानी के ऊपर। देखिएगा पहली चीज हमारे पास क्या आती है कि अभी यूएस से कितने प्रेडेटर ड्रोन जो है वो भारत खरीद रहा है। देखिए हम यूएस से बत्तीस हजार करोड़ रुपए दे करके हमने इकतीस प्रेडेटर ड्रोन जो है ये हमने यूएस से खरीदे हैं। इकतीस प्रेडेटर ड्रोन हमने खरीदे हैं बत्तीस हजार करोड़ रुपए देके। ये हमने क्यों लिए हैं? ये हमने इसलिए लिए हैं ताकि हम अपनी सीमाओं की सुरक्षा कर सकें, सीमाओं को और बेहतर ढंग से हम देख सकें। ये प्रेडेटर ड्रोन की खासियत ये होती है कि आसमान में चौबीस हजार फीट से भी ज्यादा, तीस हजार फीट तक जाता है। ये तीस हजार फीट की ऊंचाई से भी ये एकदम प्रिसाइसली नजर रख सकता है किसी पे भी। और अगर इसे कोई भी समय को से लगे कि यार यहां पर आतंकवादी आ रहे हैं इस जगह से, तो वहीं से ये हमला भी कर सकता है। तो सबसे अच्छी बात ये और बेस्ट पार्ट, इसमें किसी इंसान को बैठने की आवश्यकता नहीं है। हजारों मील दूर बैठ करके, मतलब नई दिल्ली में बैठ करके आप चेन्नई में ये प्रेडेटर ड्रोन को ऑपरेट कर सकते हैं। इतना इफेक्टिव होता है ये। ये यूएस इस्तेमाल करता था इराक, बगदाद और, अ, आपका अफगानिस्तान में टेररिस्ट को एलिमिनेट करने के लिए यूएस इस्तेमाल करता था ये प्रेडेटर ड्रोन। तो अभी हमने इसका सबसे एडवांस वर्जन जो है एम क्यू नाइन बी, जिसको हंटर किलर बोलते हैं, ये अभी भारत ने लिया है। तो ये कितने लिए हैं यहां पर? भारत ने इकतीस प्रेडेटर ड्रोन जो है ये ऑर्डर करे हैं, हमने इकतीस लिए हैं। आइए फिर देखते हैं इंडियन नेवी जो है, ये देखो इसमें से क्या हो रहा है, ये प्रेडेटर ड्रोन की जात देखो फिर से आ गई, ये ऐसा दिखता है, ये बिल्कुल फ्लाइट जैसा दिखता है, फ्लाइट जितना बड़ा नहीं होता है, तो लगभग होगा ऐसा दस फीट के बाद, दस से पंद्रह फीट के आसपास का होगा। अच्छा फिर बात करते हैं कि यहां पर एक है सी गार्जियन, एक को बोलते हैं एयर गार्जियन, ऐसे करके इससे नाम रखे गए हैं। सी गार्जियन जो नेवी को दे रहे हैं हम, तो इसमें से आठ आठ देखो, आठ एयरफोर्स को मिलेंगे, आठ आर्मी को मिलेंगे, सोलह हो गए, बचे कितने सत्रह, तो, अ, सोलह हो गए, बचे कितने पंद्रह। ये पंद्रह जो है ये नेवी को दिए जाएंगे सारे कोस्ट के ऊपर बढ़िया से नजर रखने के लिए। तो ये चेन्नई में स्टेशन करेगी इंडियन नेवी इसको। इंडियन नेवी के चीफ कौन है ये आप हमें बताएंगे। हाल ही में, हाल का मतलब पिछले दो तीन महीने में ही इंडियन नेवी के नए चीफ का गठन हुआ था, उनका नाम आप हमें बताएंगे। ठीक है, आगे आते हैं, प्राइमरी पर्पस क्या है एम क्यू नाइन बी के ड्रोन एक्विजिशन का। खुद से सोचिए, क्या बॉर्डर का सर्वेलेंस करना है, हवा में हमको युद्ध करना है, हमको एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन करना है या मैरीटाइम पेट्रोलिंग करना है? सिर्फ मैरीटाइम पेट्रोलिंग तो नहीं करना है, क्योंकि हम इसको चाइना के बॉर्डर के पास भी लगा रहे हैं, पाकिस्तान बॉर्डर के पास भी लगा रहे हैं, तो ये तो गलत हो गया। एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन तो यूएस करता था, हम तो अपने बॉर्डर्स को भी देखेंगे, एंटी टेररिज्म भी करेंगे, हम बेसिकली सर्वेलेंस रखने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। A is the most appropriate answer. ये देखिए ऐसा होता है ये। अब देखिएगा कौन सा, अभी नासा ने क्या किया है, एक नया स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया है, उसको बोलते हैं क्या, इसको कह रहे हैं यूरोपा क्लिपर। इसका काम क्या है, देखिए आपको पता है पूरे सौर मंडल में सबसे ज्यादा बड़ा प्लैनेट कौन सा है, सबसे बड़ा प्लैनेट है जुपिटर। तो जुपिटर के मून्स हैं तीन सबसे फेमस, कौन कौन से हैं ये होमवर्क लिख लीजिए। तो अच्छा ठीक है, चलो दो बता देता हूं, एक होमवर्क दे रहा हूं, यूरोपा और गैनीमेडी, ये दो बता दिए। अब एक तो आप बताएंगे इसमें। अब क्या है, तो इसमें यूरोपा के ऊपर पानी खोजने के लिए जा रहा है आपका यूरोपा क्लिपर, क्योंकि अगर पानी, जहां पानी होगा वहीं जीवन की संभावनाएं होती हैं। पानी हुआ यानी हो सकता है यहां जीवन भी हो, तो इसकी संभावनाएं खोजने के लिए जा रहा है ये यूरोपा क्लिपर। नाम भी बड़ा सिंपल सा है। अच्छा, तो कभी भी कोई स्पेसक्राफ्ट जाता है, देखो स्पेसक्राफ्ट तो स्पेस में चलेगा, लेकिन उसको स्पेस तक कौन लेकर के जाएगा, उसको स्पेस तक कौन लेके जाएगा? तो स्पेस तक ले जाने के लिए किसी भी सैटेलाइट को या किसी भी स्पेसक्राफ्ट को जरूरत पड़ती है रॉकेट्स की। तो यहां पर रॉकेट कौन सा इस्तेमाल किया गया है, स्पेस एक्स कंपनी का रॉकेट इस्तेमाल करा गया है, जिसका नाम है फैल्कन हैवी। ये रॉकेट इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। और आगे आते हैं, फिर देखेंगे एक्सपेक्टेड टाइम क्या है, यूरोपा क्लिपर कब पहुंचेगा। देखिए ये पहुंचेगा 2024 में, इसको लॉन्च किया गया है, 6 साल का समय लगा करके 2030 में पहुंचेगा ये, और तब तक 3 बिलियन किलोमीटर ये ट्रैवल कर चुका होगा। 6 साल में 3 बिलियन किलोमीटर ट्रैवल करेगा तब जाकर के ये पहुंचेगा। आइए और आगे बढ़ते हैं। जूस मिशन जो है ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने कब लॉन्च किया था? ये जूस मिशन जानते हैं क्या है? ये जूस मिशन यही यूरोपा के लिए, जैसे देखो हुआ क्या, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने भी सेम यही मिशन लॉन्च किया है कि हम भी पहुंचेंगे साहब वहां पर, हम भी यूरोपा तक पहुंचेंगे। तो 2023 में इन्होंने लॉन्च किया था और इनका मिशन इसलिए था कि हम सबसे जल्दी पहुंचेंगे, और इन, इनका स्केड्यूल ये था कि ये लोग पहुंच जाएंगे इसमें, इनफैक्ट नहीं, इनको 9 साल लगना, 2022 में इन्होंने लॉन्च किया था कि हम पहुंच, ये मुझे याद है मैंने न्यूज पढ़ाई थी जब जूस लॉन्च हो रहा था 2022 में, जब करंट अफेयर पढ़ाता था, तो 2022 में इन्होंने ये लॉन्च किया था कि 2031 में इनको पहुंचना था। अब 2031 में इन्हें पहुंचना है तो यूएस सेकंड हो जाता, तो यूएस भी जल्दी जल्दी हम फर्स्ट हम फर्स्ट हम फर्स्ट करते करते तो इसने अपना ऐसे लॉन्च किया कि वो इनसे एक साल पहले पहुंचे। तो ये 2031 में पहुंचेंगे, वो 2030 में पहुंच जाएंगे, ठीक। आइए आगे आते हैं। फिर इनमें से कौन सा पहला स्पेसक्राफ्ट कौन सा है जो जुपिटर गया, जो जुपिटर पहुंचा है?
ये देखिए, इस क्वेश्चन को हमने सिर्फ इसलिए डाला है कि आप में से जो भी लोग हम जो नोट्स दे रहे हैं, ये Static GK का सवाल हमने यहां डाला है, first in the world. Mainly देखो एसएससी वालों आपको थोड़ा कम काम आएगा ये, मेनली सिर्फ सीजीएल में काम आएगा, स्टेनो में नहीं सवाल आते, फर्स्ट इन द वर्ल्ड के बहुत कम आते हैं, रेलवे में बहुत आते हैं। तो फर्स्ट इन द वर्ल्ड का क्वेश्चन, ये पहला एयरक्राफ्ट था जो कि पहुंचा है जुपिटर पे, और इसको हमने अपनी Static GK वर्जन में, हमने अपनी जो हमने अभी आज के नोट्स है ना current affairs के, उसमें हमने डाला है। हमने डेलिबरेटली डाला है कि उसको जरूर से पढ़िएगा, एक बार उसको पढ़िएगा, फिर इसको आंसर करिएगा कि इसका आंसर क्या हो सकता है। बताने को हम आपको बहुत आराम से बता सकते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि इसी बहाने कम से कम आप एक बार तो उस नोट्स को नजर जरूर डालें अपने उसके ऊपर, ठीक है। आइए फिर देखते हैं, अच्छा ड्यूरेशन क्या है आर्मी जो वालोंग वॉर हीरोज में ट्रिब्यूट दे रही है। अब देखो वालोंग वॉर हीरो क्या है, 1962 में ना इंडिया चाइना के बीच में वॉर हुआ था। तो ये वॉर कहां पर हो रहा था, एक बड़ा, एक बहुत बड़ा जो एरिया था वॉर का, वो वालोंग का एरिया भी था जो कि अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। तो एक महीने तक, हालांकि इंडियन आर्मी के लोग बहुत ही कम थे संख्या में और चाइनीज आर्मी के लोग बहुत ज्यादा थे, 5 से 7 गुना ज्यादा थे, उनके पास वेपन भी बहुत अच्छे थे, फिर भी हमारे वीर सोल्जर्स वहीं डटे रहे और एक महीने तक उनका सामना करते रहे। और ये इस शुरुआत हुई थी 20 अक्टूबर 1962 में। अब क्या हो रहा है, आज उस बात को 1962, 1962 में हुआ था और आज उस बात को 62 साल पूरे हो गए हैं। तो इस चीज के लिए क्या किया जा रहा है, एक मंथ लॉन्ग पूरा, एक महीने लंबा पूरा ये इसको करा जा रहा है, 1 मंथ लॉन्ग सेलिब्रेशन करा जा रहा है। उनकी ब्रेवरी को सैल्यूट करने के लिए एक महीने लंबा सेलिब्रेशन किया जा रहा है वहीं पे। फिर वालोंग डे ट्रिब्यूट प्रोग्राम कब खत्म होगा, देखिए इसकी शुरुआत करी जा रही है अभी 20, नहीं, आपसे एग्जाम में ना थोड़ा सा हम ये क्यों सवाल डाला, एग्जाम में नहीं आएगा ये सवाल, फिर हमने क्यों डाला है, बार बार वालोंग वालोंग आपके दिमाग में डाल रहे हैं ना, तो उससे क्या होता है आपके दिमाग में चीजें बैठ जाएंगी कि अच्छा हाँ ओके ये आंसर है इसका। तो इसकी शुरुआत जो होगी ये 17 तारीख, 17 अक्टूबर से होगी और चिल्ड्रंस डे पे ये खत्म हो जाएगा, माने 14 नवंबर चिल्ड्रंस डे, ये इसकी शुरुआत डे है। यहां पर ये स्टार्ट होगा और ये एंड हो जाएगा ये यहां पर, ठीक है। फिर देखिएगा कौन सा, अभी मोदी जी ने क्या इनॉग्रेट करा, देखिए मोदी जी ने क्या किया, हर साल एक इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन है, ये करती क्या है, ये रूल्स बनाती है कि अगर एक जगह से फॉर एग्जांपल एक कंट्री से दूसरे कंट्री फोन लगाएंगे, अब मान लीजिए उन्होंने फोन ही नहीं एक्सेप्ट किया तो पता चला इंटरनेशनल कम्युनिकेशन ही बंद हो गया। तो इसीलिए क्या करते हैं, ये कुछ रूल्स बनाते हैं जो सारे कंट्री को फॉलो करने होते हैं, तो वो है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। तो ये क्या करते हैं, हर साल ये एक कॉन्फ्रेंस भी ऑर्गेनाइज करते हैं कि जो आगे आने वाली जो टेक्नोलॉजीज हैं टेलीकम्युनिकेशन की, सब लोग उसके ऊपर एक जगह बैठ करके डिस्कस कर लें। तो इस बार जो ये कॉन्फ्रेंस हो रही है ये भारत में हो रही है, नई दिल्ली में, भारत मंडपम में, ठीक। तो यहां पर 3000 लीडर्स आए थे, यहां पर 3000 leaders were there in the country, और दिल्ली में भयंकर जाम लगा हुआ था। आपकी जो बरखा मैम है वो फंस गई थी, 2.5 घंटे तक वो कैब में फंसी रही थी इसी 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 के चक्कर में, और सारे होटल्स बुक थे। जो होटल नॉर्मली 10,000 15,000 का होता था वो 45-50,000 का, और आप मानेंगे नहीं, एक होटल हम होटल देख रहे थे उनके लिए बुक कराने के लिए, तो जो टेन फिफ्टीन थाउजेंड के एटीन थाउजेंड के जो होटल्स होते थे वो forty thousand fifty fifty thousand for one day. एक तो हमने गजब अचंभा देखा, एक होटल दिल्ली का हमने देखा वो साढ़े सात लाख रुपए एक दिन का था और साथ में ढाई लाख रुपए टैक्स, माने अगर आप बुक कराते हैं उसे तो दस लाख रुपए एक दिन का। का भाई साहब क्या बात है। तो ये सब इसी वजह से हुआ था। तो उस समय तो नहीं समझ में आया, फिर बाद में जब न्यूज बना रहे थे तब समझ में आया, अच्छा ओ इसीलिए दिल्ली में ये हालत हो रखी है अभी। तो ये I T U W T S A है ये, ठीक। आगे आते हैं, थीम क्या है इस बार की यहाँ की? मोदी जी ने देखो इनॉग्रेट कराया तो बड़ी बात इसीलिए हो जाती है, न्यूज मतलब एग्जाम में आने के चांसेस तो हो जाते हैं। थीम है इस बार की द फ्यूचर इज नाउ, ये इस बार की थीम है इसकी I T U W T S U की। फिर देखिए कितने कंट्रीज अभी इसमें यहां पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस I T U W T S A में। How many countries are participating in this one? तो एनी आइडिया आपने अगर बता दूं आपको, अच्छा तीन हजार डेलीगेट्स आ रहे हैं तो ये अच्छी खासी कंट्रीज से आएंगे ना, तीन हजार डेलीगेट्स आ रहे हैं और भाई साहब सारी कंट्रीज से आ रहे हैं, एक सौ नब्बे कंट्रीज से आ रहे हैं यहाँ पर। सोचो यूएन रिकॉग्नाइज करता है वन नाइंटी टू को, तो हमारे वहां एक सौ नब्बे कंट्रीज से इसमें डेलीगेट्स आ रहे हैं यहाँ पर। आइए फिर कौन सी सिटी ने I T U W T S A event host किया है? ये नई दिल्ली कर रहा है, भारत मंडपम में ये हो रहा था ये, ठीक है। फिर एआई सेंटर, अच्छा देखिए अभी भारत ने क्या बोला, श्री हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं श्री धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला हम एआई सेंटर फॉर एक्सेलेंस खोलेंगे, मतलब जहां पर एआई पे बहुत ज्यादा रिसर्च होगी ताकि भारत एआई की रेस में पीछे ना रह जाए, बहुत आगे आ जाए। तो इसके लिए तीन सेंटर्स खोले गए हैं जहां पर डीप रिसर्च होगी एआई पे। हो सकता है अगला चैट जीपीटी भारत से ही निकला या चैट जीपीटी से भी बेहतर कुछ भारत से ही निकला है। तीन जगह कहां कहां पर, एम्स दिल्ली में खोला गया है, आईआईटी कानपुर में और आईआईटी रोपड़ में, तीन जगह पर ये खोला गया है। तो कहां ये क्या क्या आ जाएगा, ये किसके ऊपर फोकस करना है इसको? एआई सेंटर में फोकस ऑन सस्टेनेबल सिटीज पे, एग्रीकल्चर पे, हेल्थ केयर पे। मैं आपको बता दूं ये इस पे भी करेगा, इस पे भी करेगा, इस पे भी करेगा। इसमें तीन ही टारगेट रखे गए कि हम इन तीन चीजों के ऊपर हम फोकस करेंगे अपने इस रिसर्च में, ठीक है। कौन सा इंस्टीट्यूट होस्ट करेगा AI centre focused on agriculture? तो AIIMS Delhi, IIT Kanpur, IIT Ropar, ये भी आ जाएगा, तीनों आ जाएंगे ये, ठीक है। फिर कौन से स्टेट को अभी देखिए इंटरनेशनल ये नेशनल वाटर अवार्ड्स दिए गए। National water awards president of India confer करती हैं, वो देती हैं, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा इसको अनाउंस किया जाता है। इसमें जिन राज्यों ने बहुत अच्छा काम किया होता है वाटर कंजर्व करने के लिए उनको ये अवार्ड देते हैं। तो ये इसमें पहला अवार्ड जो मिला है वो मिला है उड़ीसा को, दूसरा अवार्ड मिला है उत्तर प्रदेश को यानी हमारा प्रदेश, और तीसरा अवार्ड जो है वो ज्वाइंट मिला हुआ है पुडुचेरी और एक और राज्य है, अब क्या कहेंगे वो होमवर्क, <laughs> गुजरात एंड पुडुचेरी, इनको साथ में मिला है, इनको ज्वाइंट अवार्ड मिला है ये वाला, ठीक है। चलिए तो ये हमारे पास आ जाते हैं फर्स्ट प्राइज, सेकंड प्राइज और थर्ड प्राइज। चलिए वेरी गुड। तो फर्स्ट क्या आ जाएगा, फर्स्ट पूछा है तो उड़ीसा को मिला है पहला। फिर देखिए असम क्या कर रहा है, असम के वहां ना फ्लड्स बहुत आते हैं ब्रह्मपुत्रा की वजह से। तो you know वह है क्या, सबने अपने अपने वहां देखो पहले लेक हुआ करते थे, पॉन्ड हुआ करते थे, वेटलैंड्स हुआ करते थे, सबने जमीन पाट के उसके ऊपर बिल्डिंग्स बना ली है। अब हर जगह बाढ़ आ रही है क्योंकि ये वेटलैंड्स हेल्प करते हैं हमको बाढ़ को रिड्यूस करने के लिए। तो अब इन्होंने तकरीबन साढ़े आठ सौ करोड़ का लोन ले रहे हैं ये एडीबी से, अस्सी परसेंट पैसा उसमें एडीबी दे रहा है, ट्वेंटी परसेंट खुद डाल रहे हैं। एक सौ उनतीस वेटलैंड को दोबारा जीवित कर रहे हैं ताकि भाई अगले साल जब बाढ़ आए तो वेटलैंड मतलब होता है दलदल, दलदल वाला एरिया होता है, तो वो उसमें जो पेड़ होते हैं ना वो बाढ़ के पानी को तुरंत धरती के नीचे पहुंचा देते हैं, ग्राउंड वाटर रिचार्ज कर देते हैं, तो उससे बाढ़ आगे तक आने नहीं पाती है, ये फायदा होता है। तो उसके लिए एक सौ उनतीस वेटलैंड ये कर रहे हैं। तो इंडिया ने, अच्छा वेटलैंड की बात अगर करी जाए तो इंडिया ने वेटलैंड के लिए एक कन्वेंशन होता है जो ईरान में आया था, जिसको हम लोग रामसार कन्वेंशन कहते हैं। तो ये रामसार कन्वेंशन हमने कब साइन किया था? When did we sign it? हमने देखो आया तो था ये सेकेंड फरवरी को होता है, वर्ल्ड वेटलैंड डे होता है हर साल। हमने इसे साइन किया 1982 में फर्स्ट फेब को। तो इंडिया ने जो साइन किया है ना फर्स्ट फेब 1982 को इंडिया ने साइन किया है रामसार कन्वेंशन, ठीक है। चलिए, किसको अपॉइंट करा गया? Jury member of Alt environment film festival. देखो ये क्या है, ये एक ऐसा फिल्म फेस्टिवल होता है जिसमें ऐसी मूवीज जो कि सिर्फ एनवायरमेंट को फोकस करते हुए बनती हैं, जिसमें भयावह सीन दिखाते हैं कि अगर एनवायरमेंट क्राइसिस आ गई हमारे ऊपर तो कैसी दुनिया हो जाएगी। आप देख के डर जाएंगे इन मूवीज को, आप तुरंत एक बूंद भी पानी नहीं बर्बाद होने देंगे फिर आप। तो इन मूवीज को प्रीमियर किया जाएगा, ये हर साल होता है। इसका ट्रेलर जरूर देखना, डालना ये Alt environment film festival trailer 2023, देख के मजा आ जाएगा आपको, देख के फिर यहां कमेंट करने की सर देख लिया और मजा आ गया। तो ये मूवीज के लिए इनके ज्यूरी मेंबर दिया मिर्जा को बनाया गया है। इसमें जो भी एनवायरमेंटली ये इंपॉर्टेंट मूवीज होती हैं ये इसमें शोकेस करी जाएंगी, ब्रॉडकास्ट करी जाएंगी। इसको आप भी अपने घर बैठे फ्री देख सकते हैं। ये अभी शुरुआत हो जाएगी इसकी, तीन दिन बाद से इसकी, इस इवेंट की शुरुआत होगी। आप लोग भी इसको देख सकते हैं। जब ये होगा ना, हम आपको इसका लिंक भी आप हमसे मांग लीजिएगा, हम आपको दे देंगे। घर पे बैठ के दे सकते हैं और वॉलंटरी पेमेंट होता है, आप चाहें तो आप पे करें, ना चाहें तो ना पे करें, इसमें वॉलंटरी पेमेंट होता है, ठीक है। तो this is the entire scenario guys, that is that's it for the current affairs of the day. Tata करते हैं, बाय बाय करते हैं और ध्यान रखिएगा आज रात में आठ बजे आपके लिए एक बहुत ही प्यारा और जो आपने सबसे ज्यादा जिस चीज की डिमांड कर रहे हैं ना इधर आजकल आप, कुछ उससे रिलेटेड है, बहुत ही ज्यादा बढ़िया, बहुत दिनों से हम आपसी को, हम लोग आपकी डिमांड्स को देख रहे थे, तो आप ही के लिए कुछ बहुत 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 अच्छा है। आज रात में आठ बजे जरूर, मतलब सारा काम धाम सब छोड़ करके जुड़ जाना, जुड़ना जरूर, लेकिन आज आठ बजे आपको मजा आएगा, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। Thank you, bye bye, take care, all the best, thank you.